गुद मॉर्निंग स्टुडन्स एंड वेलकम बेक अगेंग टु वीडियो लेक्चर्स हमने आपके पिछले एक दो वीडियो में अश्मद और युश्मद के विभपती के रूप सीखे उसके पहले चार वीडियो में हमने चेप्टर टू का पार्ट वन, टू, थ्री और फॉर देखा था आज के वीडियो में हम आपका चेप्टर थ्री शुरू करेंगे आपका चेप्टर थ्री है धातू परीचयह याने की क्रिया पदो का परीचय अब चेप्टर हम शुरू करें उससे पहले हम थोड़ी नॉर्मल डिस्कशन कर लेते हैं आपने फॉर्म फाइव में जो पीछे वाला टेक्स्ट बुक में परी सिस्टम था उसमें लट लकार और लूट लकार ये दो टेबल सीखे थे प्रेजन टेंस और फिूचर टेंस का तो जो वो प्रेजन टेंस और फिूचर टेंस थे और वो जो शब्द थे यहां पर आपको एक स्पेसिफिकली एक चेप्टर के तौर पर समझाया गया वो हम ने ग्रामर के टौपिक के तौर पर पढ़ा था यहां पर आपको चेप्टर के माध्यम से सिखाते हैं धातू परिचयः अपको बहुत ही अच्छी तरह से पता है कि धातू क्या होता है फिर भी मैं आपको एक बार समझा देता हूँ इंग्लिश में अगर हम ऐसा बोलते है कि तू रीड तो वो सिर्फ वर्ब कहलाएगा वी ए आर बी वर्ब और रीड में आई एंजी डाल देंगे तो रीडिंग हो जाएगा तो वो उसका वर्ब फोर्म हो गया तू रीड याने अउनली वर्ब और रीडिंग याने की वर्ब होम सिंपली सास्क्रिप में भी पठ याने पढ़ना तो पठ वो है धातू याने की वर्ब और पठती याने की धातू रूप वर्ब फोम तो यह जो आपका चेप्टर है वो है धातू परीचय हो याने की अपको धातू का वर्ब का परीचय कराते हैं अलग-अलग धातू है खाना पीना लिखना पढ़ना जाना आना वो सब ले जाना ले आना तो यह सब अलग-अलग धातू के परीचय करवाए गए हैं और उसमें भी specifically प्रथम पूरुष के बारे में ही आपको ज्यादातर बताया गया है मद्यम पूरुष और उत्तम पूरुष भी होते है बट अभी के लिए आपको चेप्टर में जितने भी धातू सिखाए गए है उन सब के प्रथम पूरुष के ही तीन रूप सिखाए गए है याने कि जितने भी आप धातू चेप्टर में देखेंगे उन सब में ती तह और अंती लगा हुआ आप देखेंगे ठीके तो चलिए जिया आपको धातू परिचाई का मतलब पता चल गया है याने कि इंट्रोड़क्शन ओफ वर्ब्ज अलग-अलग प्रकार के धातूओं का इंट्रोड़क्शन और उसका एक प्रथम पूरुष का एक वचन द्वी वचन और बहु वचन तो चेप्टर शुरू कर आपका चेप्टर शुरू होता है यहां से बट उससे पहले आपको यहां थोड़ा सा एक्स्प्लेनेशन दिया गया है वो मैं आपको पढ़ कर सुनाता हूँ और समझाता हूँ ठीके चेप्टर का नाम है धातू परिचयह याने की क्रिया रूप चेप्टर का एक्स्प्लेनेशन सुरू करते है कि जिससे किसी कार्यक के करने या होने का पता चले उसे क्रिया कहते है मान लिज्ये कि आप सो रहे है तो आपकी सोने की क्रिया का पता चल रहा है आप अगर खा रहे हैं तो उससे आपकी खाने की क्रिया का पत्या चल रहा है तो इसलिए उस पर्टिक्यूलर एक्टिविटी को क्रिया कहते हैं तथा क्रिया के मूल रूप को संस्कृत में धातू कहते हैं इसलिए पाठती का अर्थ होता है पढ़ना लिख का आ जातू करिया हो गई इसलिए पाठती क्रिया रूप और पाठ याने की धातू उनली धातू जैसे पट धातू का अर्थ होता है पढ़ना लिख का अर्थ होता है लिखना आदी मैं ऐसा बुलू कि पढ़ते है या तो लिखते है तो वो तो क्रिया हो गई बट उसका मूल रूप क्या होता है पट याने की पढ़ना लिख याने की लिखना ठीक है धातू के लिए उसे आप मैट्स में square root बनाते हैं तो वैसे ही आपको किसी भी धातू का सिर्फ अगर mention करना है तो आपको यह जो आप देख सकते है square root की sign है यहां पर तो अगर आपको सिर्फ किसी धातू का नाम लिखना है तो उसको square root की sign में लिखना पढ़ेगा चात्र ध्यान रखे की लिंग परिवर्तन से धातू के रूपों में कोई अंतर आता नहीं अर्थात पुलिंग, स्ट्रिलिंग तथा नपुन सपलिंग तीनो लिंगों में धातू के रूप समान रहते हैं ये जानने वली बात है मैं ऐसा बुलू कि वह लड़की पढ़ रही है तो पठती ही होगा अब मैं ये बुलू कि वह लड़का पढ़ रहा है तो भी वह होगा तो पठती ही भले ही स्ट्रिलिंग और पुलिंग अलग-अलग है तो उसके लिए पठती और पठतीता येसा कोई अलग नहीं आता परिवर्तन होने के कारण क्रिया के रूप में या सफिक्स में कोई परिवर्तन नहीं आता वो पठती का पठती ही रहेगा फिर चाहे वो पुरुष हो या स्त्री हो या नपुन सकलिंग हो ठीक है और काल को संस्कृत में लकार कहते है जो कि मैंने आपका पहले ही बताया कि वर्तमान को संस्कृत में लट और काल को संस्कृत में लकार कहते हैं तो वर्तमान काल याने की लट लकार कहलाता है याने की काल को लकार कहते हैं पौठ धातु के लट लकार के रूप निम्न लिखी थे याने की आपको देखिए यहां एक छोटा सा टेबल दिया गया है पठत पठतह पठंती वो सब आपकी लिए बाद की बात है बट अभी के लिए आपको सिर्फ अलग-अलग धातु ओके क्रिया ओका परीचे करना है बट ये जो समझने वाली जानने वाली बात है वो ये है कि जीन धातु ओका रूप सभी लकारों में समान रहता है उन्हें अव परि परिवर्तन आता है उन्हें परिवर्तनिय धातु कहते हैं कुछ धातु के लट-लकार के प्रत्रथम पुरुष के रूप निम्न लिखी थे देखिए यह औपरिवर्तनिय और परिवर्तनिय किया है वो आप समझें है और एक्जामपल मैं आपको बुलू प्रेजन टेंज मे पठती और उसका फ्यूचर टेंस होता है पठी श्यती तो दोनों में आपने देखा कि पठ यहां भी पठती में पठ है और पठी श्यती में भी पठ है तो वहां पर परिवर्तन नहीं हुआ तो इसलिए पठती में मूल धातु क्या है पठ और गच्छती में मूल धातु है वो गम-गच्छ है तो उसका एक यह लटलकार में वर्तमानकाल में गच्छती होगा और फ्यूचर में गमी श्यती होगा गच्छी श्यती नहीं होगा तो यह गम-गच्छ जो मूल धातु है उसमें वर्तमानकाल में गच्छती का यूज किया और फ्यूचर में गच्छ का यूज नहीं किया गम का यूज किया गमी श्यती तो जिसमें चेंज आए उसे परिव परतनिय धातु कहते हैं ठीके तो आईए शुरू करते हैं पूरे चेप्टर में आपको देखिए आप देख सकते हैं यहां पहला है हस आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं पहला हस धातु है यहां तो उसका मीनिंग दिया हसना फिर उसका एकवचन दिया हसती हसतह हसंती ठ ठीके वैसे ही उसके बाद वाला है रक्ष तो उसका मीनिंग होता है रक्षा करना तो रक्षती रक्षतह रक्षंती मीनिंग भी आप साथ साथ में समत्ते जाईए पर पहला है हस उसका मीनिंग होता है हसना तो हसती यानि कि वह एक हस रहा है हसतह यानि कि वो दोनों हस रहे है और हसन्ती यानि कि वे सब हस रहे है रक्ष दूसरा धातु है रक्ष यानि कि रक्षा करना तो रक्षती रक्षतह रक्षन्ती यानि कि वह एक रक्षा कर रहा है वह दोनों रक्षा कर रहे है वह सब रक्षा कर रहे है फिर तीसरा धातु है क्रीड तो क्रीड यानि खेलना तो कृड़ती, कृड़तह, कृड़न्ती वह एक खेल रहा है वे दोनों खेल रहे है और वे सब खेल रहे है फिर चोथा धातु है वद याने की बोलना तो वदती, वदतह, वदन्ती याने की वह एक बोल रहा है वह दोनों बोल रहे है और वह सब बोल रहे है तो ये तीन-चार मैंने आपको with meaning बता दिये अभी हम सिर्फ मैं धातो का नाम बोलूँगा और उसका meaning बोलूँगा आप मन में आधे मिनिट के लिए पांदस सकंड के लिए सोचिए फिर उसके तीनों वचन के रूप बोलने हैं जैसे हमने हस का हसती हसतह हसंती किया रक्ष का रक्षती रक्षतह रक्षंती वद का वदती वदतह वदंती वैसे ही में आगे आने वाले जो और पांच से लेकर ग्यारा तक के जो धातो है उनके नाम और मीनिंग बोलूँगा उसका एक वचन द्वी वचन और बहु वचन आप मन में सोच कर बनाईएगा में दी साथ में आपको कंफॉर्म करवाऊंगा चलिए धातो नंबर फाइव नम याने की नमसकार करना तो सोची क्या होगा इसके एक वचन द्वी वचन और बहु वचन येस नमती नमतह नमनती नेक्स्ट धाव याने दोडना तो उसका क्या होगा दावती धावतह दावनती नेक्स्ट है पठ याने पढ़ना तो उसका क्या होगा पठती पठतह पठनती next eight खेल यानि खेलना तो क्या होगा उसका खेलती खेलतह खेलनती next खाद यानि की खाना तो खादती खादतह खादनती फिर next पच यानि की पकाना to cook तो उसका क्या होगा पचती पचतह पचंती और लाष्ट में ब्रह्म याने की गूमना तो इसका क्या होगा ब्रह्मती ब्रह्मतह ब्रह्मन्ती तो इस प्रकार आपने अभी ग्याराह धातुओं का परिचे किया पठ, खाद, लिक, हस, वद, रोक्स, धाव इन सब के हमने मीनिंग भी देखे और उसके एकवचंद विवचंद और बहुचंद के रूप भी देखे बट ये सब के इस प्रकार के धातू थे और परिवर्तनिया जो जिसका वो मूल्प फॉम था उसी में से हमने उसके एकवच देखेंगे वो chapter यही रहेगा धातू परिवर्तनिया जो हमने अभी देखे वो अपरिवर्तनिया थे जो next प्रकार्ट में हम देखेंगे वो परिवर्तनिया धातू होंगे यहनjal tu हूंगा जैसे की पा पीब है तो पीब का यूजज नहीं होगा पा का यूज वोगा तो इस प्रकार हमने आज आपका चेप्टर 3 शुरू किया और आज के वीडियो में यने की चेप्टर 3 पार्ट 1 में हमने अलग-अलग धातुओं का परिचाई किया और परवर्तनिय धातुओं का परिचाई किया आगे आने वाले वीडियो में इसी चेप्टर का चेप्टर 3 का पार्ट 2 हम परेंगे जिसमें हम और भी धातुओं का परिचाई करेंगे जो की परिवर्तनिय होंगे तब तक कि लिए stay home, stay safe and keep yourself healthy